नमस्कार मित्रों, ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों, आने वाले अगले पाँच दिन यानी कि 16 सितंबर से 20 सितंबर का समय आपके पिछले जन्म का हिसाब अब बराबर होने वाला है। वीडियो में देंगे पूरी जानकारी, किस कदम पर कौन सा खतरा बनने वाला है, क्या सावधानी बरतनी है, क्या उपाय करने हैं, पूरी जानकारी प्राप्त होगी। बस शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा जरूर। वीडियो के अंत में आपको एक खास मंत्र मिलने वाला है। इस मंत्र का नित्य प्रतिदिन जाप अगर आप करेंगे तो सातों जन्मों के पाप कट जाएंगे और आपका आने वाला भविष्य एकदम सुनहरा हो जाएगा। सबसे पहले भोले बाबा के सच्चे भक्त इस वीडियो को करें लाइक और कमेंट बॉक्स में जो भी सच्चे मन से ओम नमः शिवाय लिखेगा, हम गारंटी के साथ कहते हैं उसे आज कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी। आने वाले अगले पाँच दिनों में धन जिस रफ्तार से आएगा उसी रफ्तार से वापस भी जाएगा और आपके मन में ये प्रश्न आएगा कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, मैं जितना कमा रहा हूँ उतना खर्च आखिर क्यों हो रहा है। पैसा जेब में टिकता नहीं है, पैसा तिजोरी में टिकता नहीं है, आर्थिक स्थिति सुधरने की बजाय बिगड़ती जा रही है। तो दोस्तों, कई बार ये हमारे पिछले जन्म के कर्म होते हैं। हम बेइंतहा जब पैसा उड़ाते हैं तो उसके नतीजे कुछ ऐसे निकलते हैं। इस जन्म में इससे बचने का एक ही तरीका है, फिजूल खर्ची पर कंट्रोल किया जाए, अपनी आदतों को ज़रा सुधारा जाए, अपनी आदतों को ज़रा सही करा जाए और ज़िंदगी में हमेशा अपने आप को एक बात का एहसास दिलाया जाए कि मैं जो कर रहा हूँ वो प्रभु के इशारे पर कर रहा हूँ और जो मैं करने वाला हूँ उसे प्रभु देख रहे हैं। यानी कि हमें हमेशा अच्छे कर्म करने चाहिए। अगर आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है, आज के जीवन में, आज के इस जन्म में बहुत ज़्यादा गरीबी आप झेल रहे हैं, तो कारण क्या है? पिछले जन्म के कर्म। और अगर आज बहुत ज़्यादा पैसे वाले हैं तो कारण क्या है? वो भी पिछले जन्म के कर्म ही हैं। तो दोस्तों, ये बात आपको अच्छे से समझनी होगी कि हमारे पूर्व जन्म के कर्म जैसे थे वैसा हमारा इस जन्म का जीवन है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम सजा ही भुगतते रहेंगे। हमें कुछ काम करना है। सबसे पहला काम, हमेशा परोपकार के और नित्य अच्छे कर्म हमें करने हैं ताकि आने वाले जीवन को, आने वाले भविष्य को हम सही कर सकें। दूसरा दोस्तों, एक लोटा जल रोजाना जा कर के शिवलिंग पर चढ़ाना है, जो कि आप घर से ले जाएंगे। कहते हैं दोस्तों, भाग्य में जो लिखा होता है वो तो मिलता है, लेकिन जो नहीं भी लिखा होता वो महादेव की भक्ति से मिल जाता है। तो आपको चिंता नहीं करनी है जब तक भोले बाबा के आप दास हैं, आपको उदास नहीं होना है, आपको बस परिश्रम करना है। लेकिन शुरुआत जो दिन की करनी है वो महादेव की भक्ति से करनी है। एक लोटा जल नित्य प्रतिदिन जाइए और शिवलिंग पर अपने घर से नंगे पैर जाइए, अगर पैदल पास में है शिवलिंग, नंगे पैर जाइए, भोले बाबा पर चढ़ाइए, मंत्र बोलिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। और दोस्तों अपने घर आ जाइए, ज़्यादा बड़ा काम नहीं है, ये काम रोज़ाना आप करिए। और डंके की चोट पर कह रहे हैं, अगर तीन महीने सलंग बिना रुके ये नियम आपने अपना लिया तो मन में जो भी इच्छा है वो पूरी हो जाएगी। चाहे वो आपके भाग्य में नहीं भी लिखी होगी तो भी वो इच्छा आपकी पूरी होगी, डंके की चोट पर हम कह रहे हैं। तो ये काम हमारे कहने पर एक बार करके देखिएगा। साथ ही साथ धन संपत्ति मिलने के प्रबल योग है आपके, लेकिन हमने आपको बताया था पैसा जाता भी उसी गति से है जिस जिस गति से आता है। तो खर्चों पर ज़रा संयम बनाइए, अपने बजट का एक प्रबंधन बनाइए कि मेरा खर्चा कहाँ पर कितना हो रहा है, मुझे किस तरह इसे मैनेज करना है। साथ ही साथ प्रेम संबंधों में धन एवं वस्त्र इनका लाभ होने वाला है। जो लोग अपने जीवन में अकेले हैं उनके जीवन में एंट्री हो सकती है किसी खास व्यक्ति विशेष की या किसी फीमेल पार्टनर की। और फिर एहसास होगा कि ये दुनिया इतनी भी बुरी भी नहीं है जब आपके जीवन में प्रेम का समावेश होगा। आने वाले अगले पाँच दिनों में किसी धन एवं संपत्ति मामले में सफलता प्राप्ति के, सफलता मिलने के प्रबल योग निर्मित हो रहे हैं। मतलब पैसा जहां अटका हुआ था, योजना अगर कहीं पर अटकी हुई थी तो वहाँ पर लाभ मिलने के योग है। लेकिन कहीं कहीं पर कुछ सावधानियां बरतनी होगी, कुछ उपाय करने होंगे। वीडियो के अंत में हमने एक उपाय और एक ज़बरदस्त मंत्र आपको दिया है, जो अगर आज आपने ले लिया तो आपका काम हो जाएगा। बिल्कुल अंत तक देखिए और हर एक बात को अच्छी तरह से सुनिए, समझिए। आने वाले अगले पाँच दिनों में समाज में आपका रुतबा बढ़ेगा, दिन प्रतिदिन बढ़ेगा, लेकिन इस रुतबे को गिराने में एक क्षण ही काफ़ी है। कहते हैं ना, इंसान को इज्जत बनाने में तो सालों लग जाते हैं, लेकिन इज्जत उतरने में एक क्षण नहीं लगता, वही पल आप महसूस करेंगे। तो कोशिश यही करनी है किसी के चंगुल में आप ना फंसे। आपके विरोधी आपको फंसाने की कोशिश कर सकते हैं, आपका काम खराब करने की कोशिश कर सकते हैं, उनसे बचकर रहिएगा, उनसे सावधान रहिएगा। कोई निर्माण कार्य का आरंभ होने के योग्य है। काफ़ी समय से अगर आप कुछ निर्माण कराना चाह रहे थे तो उसकी संभावनाएं हैं। साथ ही साथ व्यापार में आय की बजाय व्यय ज़्यादा होगा, ऐसे में थोड़ा सतर्क आप रहें। नौकरी में पदोन्नति के साथ महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मिलने की संभावनाएं हैं। धन लाभ प्रचुर मात्रा में आपको होगा। बहुराष्ट्रीय कंपनियों में कार्यरत लोगों को मनचाहा कार्य मिलने से उनकी आय बहुत ही अच्छी रहेगी, बिल्कुल चिंता आप ना करें। साथ ही साथ जोखिमपूर्ण कार्यों के पूरे होने से धन एवं संपत्ति प्राप्त होने वाली है। विदेशी सेवा से जुड़े लोगों को लाभ के अवसर प्राप्त होंगे, लेकिन जो लोग दूध, दही, मक्खन इत्यादि की बिक्री करते हैं उनके व्यापार में खतरा बन रहा है। स्वच्छता का ध्यान रखें, वरना बड़ी गड़बड़ हो सकती है, बड़े मुश्किल में आप फंस सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, पशुपालन के दौरान भी इसी तरह से आपको सावधान रहना होगा। जो लोग व्यापारी है और लंबी डील करने की फिराक में थे तो बहुत सोच समझ करके वो काम करिएगा, क्योंकि धोखा भी मिल सकता है। और चार जनों की हाजिरी में ही काम करना है, दो जनों की हाजिरी में ही काम करना है। अकेले खुद डील मत करिएगा, वरना वो पार्टी बाद में बदल भी सकती है। भवन निर्माण के कार्य में खर्च होने की संभावनाएं हैं, लेकिन दोस्तों अध्यात्म आपको बड़ी बड़ी मुश्किलों से बचाने वाला है। कहते हैं हमारा जो ये जन्म है ये दो कारणों की वजह से हुआ है। पहला कारण है भोगने के लिए, यानी कि जीवन में कष्ट आएंगे, दुख आएंगे, तकलीफ आएगी, ये चीज़ तो सार्थक हो रही है, ये तो खुद आप महसूस कर रहे हैं। दूसरा कारण है दोस्तों भजने के लिए। सवाल ये आपको खुद से करना है कि क्या दूसरा कारण सार्थक हो रहा है। आपके सात जन्मों का हिसाब बराबर तभी होगा जब आप इस जन्म में खूब भगवान की भक्ति करेंगे, खूब मंत्र जाप करेंगे, खूब रोजाना आप उनका नाम जाप करेंगे, तभी तो आपका मानव जीवन सार्थक हो पाएगा। तो जितना ज़्यादा हो सके मंत्र जाप करिए। मंत्र आगे वीडियो में बताने वाले हैं। और इस मंत्र की शक्ति से पूर्व जन्म के पापों को काटकर इस जन्म के भविष्य को सुनहरा बनाया जा सकता है। यकीनन दोस्तों विद्यार्थियों को इस समय में सफलता तो मिलेगी, लेकिन उनका ध्यान जो है वो भटक सकता है कि मैं आखिर ऐसा क्यों करूं, मैं ये भी कर सकता हूँ, मैं वो भी कर सकता हूँ। ऐसे मनोभाव मन में आ सकते हैं और ये मनोभाव आपके जीवन को उलझा सकते हैं। इतना आप ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ संभावना ये भी बन रही है कि कुछ लोग आपके ऊपर झूठा आरोप लगा दें। ये झूठा आरोप आखिर आपके ऊपर क्यों लगाएंगे? सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि आपकी सफलता से जलते हैं और बहुत सतर्क आपको रहना है, इनके झांसे में नहीं फंसना है, अपने काम से मतलब रखना है, यही आपके लिए अच्छा रहेगा। अब हम आपको दोस्तों उपाय बताने जा रहे हैं। उपाय अगर आप सुनेंगे तो आपके भी बहुत सारे काम बन जाएंगे। सबसे पहला उपाय शनिवार के लिए। शनिवार के दिन आपको एक कटोरी में तेल लेना है। एक कटोरी में तेल लीजिए, जो आपके घर का तेल है वही ले लीजिए। शनिवार के दिन तेल नहीं खरीदा जाता। शनिवार के दिन दोस्तों एक कटोरी में तेल लेकर उसमें अपना मुख आपको देखना है, उसमें अपना चेहरा आपको देखना है और बाद में उस कटोरी को तेल सहित दान कर देना है किसी योग्य व्यक्ति को या आसपास के शनि मंदिर में। इसे शास्त्रों में कहते हैं छाया दान और इसका गजब ही महत्व होता है।
अब दोस्तों, सोमवार के दिन आपको एक काम करना है, दूध मिश्रित आपको जल लेना है, यानी कि थोड़ा सा जल लीजिए, उसके अंदर दूध मिला लीजिए। अब सोमवार के दिन अपने घर से शिव मंदिर जाइए, नंगे पाँव जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि मंदिर में नंगे पाँव ही जाया जाता है। अब ये दूध मिश्रित शिवलिंग पर अर्पित करते हुए एक चमत्कारिक मंत्र आपको बोलना है और वो मंत्र है ओम सोमेश्वराय नमः। इस मंत्र की शक्ति से आप अभी अनजान हैं, लेकिन ये मंत्र आपकी धन संबंधी समस्याओं को, पीड़ाओं को, कष्टों को सबको हर सकता है। करके देखिएगा। तो ओम सोमेश्वराय नमः 108 बार बोलते हुए ये काम आपको करना है, दूध मिश्रित जल चढ़ाना है, आपकी मनोकामनाएं कुछ ही दिनों में पूर्ण हो जाएगी। आपकी समस्या तो उनके सामने कुछ भी नहीं है, तो कभी भी खुद को बहुत ज़्यादा परेशान ना करें और अपनी समस्याओं का हल ढूंढने की खुद से कोशिश करें। आप किसी बात के लिए हाँ या ना ना करें, जो करना है डंके की चोट पर करें। यदि आप किसी महत्वपूर्ण चर्चा में सम्मिलित हो तो उसमें अपनी बात लोगों के सामने अवश्य रखें। माता पिता के आशीर्वाद से आपका रुका हुआ काम बहुत तेज गति से बनने वाला है। आपको माता जी से किसी किए गए वादे को पूरा करना होगा, नहीं तो वे नाराज़ भी हो सकते हैं। अगर आपने किसी को भी कोई वादा किया है, समय पर उसे पूरा करिए, तभी आपकी छवि जो है वो अच्छी बन पाएगी, वरना आप वादा ही ना करें। अपनों से ज़्यादा औरों के कामों में आप ध्यान लगाएंगे और ये चीज़ आपको पीछे करेगी और बाकी लोगों को आगे। तो थोड़ा समझदार बनिए, लोग आपको हर बार भावनाओं में उलझा करके अपना उल्लू सीधा करवा लेते हैं। तो पहले यहाँ पर अपना काम करना है, फिर लोगों की मदद आना है। आपको माता पिता की उम्मीदों पर खरा खरा उतरना होगा, नहीं तो दोस्तों उनके दिल को बहुत ठेस पहुंचने वाली है। आपका किसी नई प्रॉपर्टी को खरीदने का सपना पूरा होगा और जो लोग सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत हैं उन्हें सावधान रहना होगा, नहीं तो विरोधी आपके ऊपर हावी होने की पूरी पूरी कोशिश कर, वे आपका घर संसार उजाड़ने की बहुत ज़्यादा कोशिश करने वाले हैं और कोई अपना ही गद्दार है, अनर्थ हो सकता है, ज़रा बचकर रहिएगा। क्योंकि आज के ज़माने में जब भी हम कोई काम करने जाते हैं, धर्मप्रिय कार्य करने जाते हैं, तो जो कट विरोधी है उन्हें बातें चुभने लगती है और आपको उन्हीं से सावधान रहना है। प्रॉपर्टी में कोई भी डील है तो बहुत सोच समझ करके फाइनल करनी है, नहीं तो समस्या आ सकती है, ये बात ध्यान रखिएगा। कुछ विद्यार्थी है जिन्हें शिक्षा में बाधाएं आ रही है, जिन्हें शिक्षा में समस्याएं आ रही है, उन्हें अपने गुरुजनों से, अपने शिक्षकों से बातचीत करनी चाहिए। अगर आप अपने मन के डाउट नहीं सुलझाएंगे तो जीवन में आगे कैसे बढ़ पाएंगे। आपको अत्यधिक काम के कारण हाथ पैर में दर्द, शारीरिक थकान जैसी समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। कार्य क्षेत्र में आपकी मेहनत का पूरा फल आपको मिलेगा, जिससे कि बहुत खुशी आपको होगी।
और मन के मुताबिक काम मिलने से आप फूला न समाएंगे। कई बार वो काम हमें मिल जाता है जो हम दिल से करना चाहते हैं, तो इंसान भी कहता है कि अब इस काम को मैं बिंदास कर सकता हूँ, बेझिझक कर सकता हूँ, तो ऐसा ही काम आपको मिलेगा। लेकिन कुछ सावधानियाँ हर क्षेत्र में बरतनी होगी क्योंकि खतरा बहुत ज़्यादा बन रहा है। सूर्य का वृश्चिक, सूर्य का कर्क राशि पर और चंद्रमा का वृश्चिक राशि पर जाना बहुत ज़्यादा प्रभाव आपकी कुंडली पर जमा रहा है। हाल ही में शुक्र भी वृषभ राशि में पहुंचे हैं, तो वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखकर बारीकी से बात को समझना है। आपका जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर मतभेद हो सकता है और बहुत ज़्यादा बेवजह की लड़ाई घर में अशांति का माहौल बना सकती है। तो कोशिश आपको यही करनी है कि जो छोटी-छोटी बातें आ रही है वो धीरे-धीरे लड़ाई झगड़े का रूप लेने वाली है, तो या तो आप वहाँ से चले जाइए, आपको समझ आ रहा है कि बात बिगड़ सकती है तो खुद को मौन कर लीजिए। ऐसा करके ही आप अपने परिवार का माहौल शांत बना सकते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। आपकी छोटी-छोटी गलतियाँ आपको बड़े-बड़े सबक देती है और यही बड़े-बड़े सबक ज़िंदगी में आपको अनुभव देते हैं ताकि आगे आप कोई गलती ना करें। अगर इंसान एक गलती करके वही गलती दोबारा करता है तो उससे बड़ा मूर्ख और कोई नहीं हो सकता। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो ज्ञान का भंडार थी। हमने बात करी नेक्स्ट फाइव डेज़ के बारे में। वीडियो में काफ़ी भविष्यवाणी सटीक भी थी, पसंद आई हो तो आप लाइक करें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी आप लिखना ना भूलें और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।